तो आज है 30 December का 31 और फिर आपका नया साल शुरू हो जाएगा तो यह जो नया साल है इसको शुरू होने के पहले हमारा कोशिश यह है कि जैनवरी से लेके December 2021 के जो इसको हम एक राउंड रिवाइस कर ले आज मैंने तीन मन्त जैनवरी, फेवरी, मार्च और अचली एप्रिल भी उसके करेंट फैस निकाले हैं आप लोग जो है वो अपने आपको चेक कर लीजे आपको कुछ चीजे याद हैं कि नहीं याद हैं क्या आपका स्टेट अफ माइ इसमें आप सबको जाना है बहुत जल्दी एफक्याट में जाना है जल्दी से एक गवर्मेंट जॉब लेके दिखाना है ओके अरे जिद करना सीखो जो लिखा नहीं है मुकदर में उसे होसला करना सीखो तो आपको अपने लग पे डिपेंड नहीं करना है आपको अपने हा इसा कुछ नहीं होता है, किसमत कुछ नहीं होता है, किसमत लोग बनाते हैं, है ना, विराट कोली के बारे में आप लोग अच्छे से जानते हैं, विराट कोली जब एक मैच खेल रहे थे तो उनको पता चला कि उनकी फादर का जो है, वो डेथ हो गया है, लेकिन उनोंने वो म complete किया और आज बताईए बारत में इन से ज़्यादा बड़ा personality भी है क्या कोई नहीं ना तो इसी लिए आप अपने आपको motivate करते रहे हमेशा चले हाँ जैनवरी का लग और इन का लग ठीक है तो यह देखे राधिका जा नेम्ड एज CEO of energy efficiency service यह एक news हो गया है और आप लोग इसको याद रखे क्योंकि फिर मैं जब current fast खडाऊंगी तो इस तरह से question पूछोंगी ठीक है तो राधिका जा जा जो है वो EES की CEO बन गई है energy efficiency service E.O. Wilson known as father of biodiversity passed away तो यहाँ पर इस question है एक तो arbitrary का हो गया कि E.O. Wilson जो है वो environmentalism का निधन हो गया है और दूसरा question यह है कि अगर आप से पूछा जाएगा कि father of biodiversity कि इसको कहते है तो वो है E.O. Wilson clear है चले जो नेक्स तिंग इस कि former Greek president यह जो was this clear है ना former Greek president जो है इनका नाम है Carlos Carlos Pampolis इनका भी निधन हो गया है पैपोलियास पैपोलियास जो है इनका निधन हो गया है Carlos Greek के यह president थे पहले clear है तो यह कुछ important news है next news आपके सामने है I.S. प्रवीन कुमार name as D.G. and CEO of Indian Institute of Corporate Affairs तो Indian Institute of Corporate Affairs के जो है D.G. और C.E.O. I.A.S. प्रवीन कुमार जी बन गए है इन्दसन बैंक के इन्दसन बैंक और N.P.C.I. ने tie-up किया है साथ में cross border payment through the U.P.I. तो इन्दसन बैंक और जो N.P.C.I. ने tie-up किया है ताकि cross border हो सके U.P.I. के through payment clear है चले फिर the next thing is HDFC bank tie-up with I.P.P.B I.P.P.B. to offer the banking service in ruler area तो यह है फिर आपके next news yes India Paisa tie-up with NSGL payment bank to launch a new fintech ठीक है this is one news in news number कितना हो जाएगा seven eight हो जाएगा viral दिसाई bagged global environment and climate action citizen award 2021 किसने back किया है वाइरल दिसाई ने RBI imposes penalty on payment operator won Moby Vic and Spice Money तो Spice Money on Moby Vic में जो है RBI ने fine लगा दिया है okay now we will go with the question answer पहला question आपके सामने है which state has recently won Vijay हजारे trophy by defeating Tamil Nadu यह बताएं पहला question करेंट इफेस का question है और यह आपके सामने इसका पहले answer दे बताएं ठीक है वन का answer मुझे मिल रहा है वन का यह बताएं कि जो विजय हजारे है वो किस गेम के लिए related ऐसा बैटिंग से समझे कियोंगे तो बैटिंग फर्स तमिल नाडू ने इतना स्कोर किया और फिर फाइनली हिमाचल प्रदेश ने तमिल नाडू को हडा दिया है और अब हिमाचल प्रदेश तमिल नाडू के साथ फाइनल्स खेलने के बाद हिमाचल प्रदेश ने अपना पहला विजय हजारे ट्रॉफी जीत लिया है जो की क्रिकेट में होता है नेक्स क्वेस्टन है नेक्स क्वेस्टन की पहले अगर आप सब कुछा चाहे रंजे ट्रॉफी 2019 1921 किस ने जीता है तो यह सौराश्ट्र है और रनर अड़ बेंगॉल रहा है ओके फिर सेद मुस्ताक अली ट्रॉफी यह तमिल आडू ने जीता है रनर अड़ करनाटका रहा है डुरांड यह फुटबॉल का होता है पहली बार 130 साल डुरांड में पहली बार गोवा ने जीता है और संतोष ट्रॉफी जो है सर्विसेज जितने लोग सर्विस करते हैं वो अपना टीम बनाके संतोष ट्रॉफी जीत चुके हैं सर्विसेज में उके फिर नेक्स स्क्राइब देखें वह ज्री से लिए वन नाशनल बीलियर्ट सटल तो यह आप जानते हैं कि यह पंकजडवानी जीट सकते हैं पंकजडवानी ने नाशनल बीलियर्ट टॉट जो है उसको जीत लिया है और आग्यारवी बार इन्हों ने यह ट्रॉफी ज जीत लिया है बीलियर्स में, क्लियर है, the next question is, देखें, क्वेशन के पहले, अगर आपसे पुछा जाए, 72nd, 71st Grandmaster कौन है, तो यह देखें मित्रा बाहा गुहा, यह 72nd है, इसके पहले जो है, संकल्प गुपता जो है, वो 71st है, next question is, कि अगर आपसे पुछा जाए, कि इंडिय इंडिया का रांग क्या है, मेडल टाली में, किस चीज के मेडल टाली में, एशियन आर्चरी चांपियंशिप, जो कि धाका में हुआ है, उसमें इंडिया का है, रांग 2nd, और हर बजन सिंग जो है, उन्होंने हर फॉर्म से रेटार्मेंट ले ली है, यह कुछ sports related news आपके ह हो गया, yes, very good, माई का पी ठीक है न, वाज आ रही है, clearly, हाँ, तो बताएं कि, which bank has won, CIIDX Award for the Most Innovative Best Practice, यह बताएं कि, सबसे ज़्यादा innovative best practice करने वाला जो bank है, वो कौन सा bank बन गया है, इसको बताएं जल्दी से comment section में, yes, बढ़िया, बढ़िया, guys, I'm not getting your answers, everything is clear, right, तो चले, इसका answer जो है, वो क्या है, HDFC bank को नॉमिनेट किया गया, Most Innovative Best Practice, यानि कि, इन्होंने बहुत कुछ नया नया शुरू किया है, इसलिए इनको best innovative practice के लिए बोला गया है, अवार्ड मिला है, CII, Confederation of Indian Industry Digital Transformation Award 2021 के लिए, clear हो गया है, चले, उसके बाद देखें, HDFC और Q News में था, मुँ बंद रखो campaign HDFC का है, HDFC का tagline है, We understand your world, उसके बाद HDFC के CEO और MD जो है, सतीश धर जगदीशन है, और फिर HDFC से related नहीं, लेकिन पूरे bank के President of Indian Bank Association जो है, यह मैंने काफी बाद बताये, इसके गोएल है, है ना, Next question in front of you, please tell me the answer, थोड़ा जल्दी करते हैं हम लोग, क्योंकि काफी सारे questions हमें discuss करने है, यह है, which government, state government has recently launched Meena Manjapa scheme, देखे, इसको ध्यान से देखे, ठीक है, Meena Manjapa, ठीक है, यह बता है, Manjapa जो scheme है, यह किस bank, यह किस state का launch है, तो देखे, इसको समझे, Tamil Nadu के जो Chief Minister है, उन्होंने यह scheme को launch किया है, कि यह promote करेंगे cloth bag, यानि कि plastic bag को हटा कर, यह कपडों से बने हुए bagों को यहाँ पे promote करने की बात कर रहे है, ताकि eco-friendly हो सके, और the purpose of this awareness is to use yellow cloth bag, जो कि Manjapa जो कि Manjapa जो कि is encouraged people to return to the use of the cloth bag eco-friendly के लिए, clear है, हाँ, ओके, now the next thing is, देखे, Tamil Nadu से related हर चीज़ हम लोग देख लेते हैं, education at your door step यह Tamil Nadu ने शुरू किया है, ठीके, Tamil Nadu और क्यों न्यूज में है, apple festival जो है, यह नरेंद्र सेंग तोमर जो कि agriculture minister है, यह कहाँ पर शुरू हुआ है, यह तो obviously Tamil Nadu में नहीं हो सकता, जम्मो कश्मीर में हुआ है, उसके बाद daily cooperation जो scheme है, यह Amit Shah के अंदर है, ठीके, Amit Shah ने इसको inaugurate किया है, ministry of cooperation भी Amit Shah जी के अंदर है, यह question का answer आप लोग बताएं, यह पहले अभी हम लोग current affairs कर रहे हैं, फिर दस question के बाद हम लोग back questions में जाएंगे, which state, which state world sangeet tansain utsav जो है, यहाँ पर organize करने वाले हैं, world sangeet tansain utsav कहाँ पर होने वाला है, यह बताएं, तो देखें इसका answer क्या है, यहाँ पर है कि world music tansain जो है, मद्धे प्रदेश में होने वाला है, आपको पता है, tansain जो है, वो मद्धे प्रदेश के हैं, और यह गौालेर में होने वाला है, 25 December से 30 December, आज last date है, यह होने वाला है, हो रहा है, और यहाँ पर आपको यह भी याद रखना है, कि यह सिधनाथ टेंपल, जो ओम का रेश्वर में located है, not only India, बट, many artists from abroad भी, यहाँ पर आके participate कर रहे हैं, गौालियर में सिधनाथ टेंपल, जो कि ओम का रेश्वर में है, वहाँ पर यह उत्सब मनाया जा रहा है, और अब हम लोग पढ़ेंगे कि और क्या-क्या न्यूज है, देखें, मिघाले में वंगला फेस्टिवल, वंगला फेस्टिवल, 44th वंगला फेस्टिवल मनाया गया है, इसको ध्यान रखेगा, बोनालू फेस्टिवल, जो कि फ्लावर का फेस्टिवल होता है, बहुत सारे फूल पत्ती रहते हैं, इसमें उससे सजाया रहता है सब चीजों को, यह तेलंगना में मनाया गया है, और जबलपूर मध्य प्रदेश में, फ्लाग सत्याग्रा इसको मनाया गया है, यह तो आप लोग जानते ही हैं, फ्लाग सत्याग्रा, राइट, चले, थोड़ा, हम लोग ना, अब इसको आउटपुट थोड़ा मैच आती हो, मेशा क्लास में बढ़ते रहे, 60 मिनिट्स में मोर देन, 100 questions, मैं लग, question number 60 हो, लेकिन आपको knowledge जो है, वो जाला से जाला मिल जाए, राइट, आप next देखें कि recently, नरांदरन, जोडी जो है, कोलापन, यह judge बने हैं, Indian Origin के, highest judicial bench, कल ही हमने इसके बारे में बात किया है, इनके बारे में, अब आप लोग मुझे जल्दी सबताएं, कि यह किस country के बने है, कल तो बात किया है हमने इनके बारे में, बिलकुल, देखते ही बता देना है, South Africa, इसमें क्या ही देखना है, तो यह, नरांदरन, नरांदरन जोडी कोलापन जो है, कोलापन जो है, यह South Africa के हाइस जजज बन चुके है, और हम लोग इनके बारे में क्यूं पढ़ रहे हैं, क्यूंकि यह Indian origin के है, कल मैंने फोटो भी दिखाया है, जिसने भी क्लास किया होगा, उसको याद होगा, येस, और आप देखे, और कुछ न्यूज देखे, अगर Nansen Refugee Award के बारे में पूछा जाए, Humanitarian Organization है, ये लोगों की मदद करता है, Nansen, तो Nansen जो है, वो येमन में है, ठीक है, उसके बाद अगर आपसे पूछा जाएगा, कि Indian origin में ही सवाल, कि First Indian American Women, to become the Staff Secretary of US President Joe Biden, तो ये है, Neera Tundan, ठीक है, जिनका भी पहला क्लासाफ का क्लास में, बहुत-बहुत स्वागत, फिर आप देखे, Indian origin के लीडर जो है, Anita Anand, ये क्या बन चुकी है, ये Defense Minister of which country, ये Canada की बन चुकी है, Defense Minister Canada की जो है, वो Indian origin की, Anita Anand है, इस बात को ध्यान रखेंगे, ठीक है, हाँ, मुझे पता, ये यहाँ का कुछ हिशू है, उसको solve करेंगे, देखे, कल भी मैंने आपको बताया है, Double Valority का offer जो है, वो आज भड है, आज के बाद वो खतम हो जाएगा, तो आप लोग जल्दी से, जो भी आपको course लगता है, तो आप उसको आज बताएं, कि यहाँ पर Double Valority का offer है, और मैं time बिल्कुल waste नहीं करूँगी, code जो है, Y332 code है, चले, start, यह इसको मैं read कर देती हूं, Who has been appointed as the new chairman of Yamaha Motor Indian Group, तो देखे, कल तो हम लोगोंने कितना बार बोला है, है ना, तो इसको आप जल्दी से बता दें, इसका answer, PDF आपको मिल जाएगा, टेलिग्राम से, ठीके, टेलिग्राम से आपको PDF मिल जाएगा, अपने सहफ पार्टियों से, टेलिग्राम का, पूछ लें, कहां से, जो उड़ना है टेलिग्राम में, अब देखें, इनका नाम जो है, ये नाम है, चिन हाना, ठहना, चिन हाना, तो ऐसे चिन हाना, जो है, इनका नाम है, जपानी है, यामाहा के, ये क्या बन चुके है, यामाहा के, ये चेर्मन बन चुके है, यामाहा, बाइक वगेरा, चलता है आपको पता ही है जादा ही पता है आपको तो यह बन चुके हैं इसमें तो आपको कुछ जानना नहीं है मोतोफी शितारा जो है इनको यह रिप्लेस करके यह यामाहा के चेर्मन बन गया है अगर आप से पूछा जाए नाशनल इंवेस्टिगेशन एजेंसी एन आई ए के अडिशनल चार्ज में किसको लिया गया है तो यह कुल्दीप सिंग है फिर अगर आप से पूछा जाए सवाल कि डिरेक्टर जेनरल ओफ डिरेक्टर एट ओफ ओडिनेंस जहां से विपन वगयरा बनता है वो कौन है तो ई यार शेक जो है उसके डिरेक्टर जेनरल है अगला सवाल क्या पूछा जा सकता है कि चीफ हाइड्रोग्राफर देखिए जब यह बने तो बहुत हला हमने भी किया था और गवर्मेंट ऑफ इंडिया कौन बने काफी बाड़ आपसे क्वेशन पूछा गया है एड्मिरल अधीर अडोडा बन गये है देखिए अगर आपको करेंट अफेस में कुछ भी नहीं आता हो और यह तीन-चार तिन आप तेरे साथ बने रहेंगे तो इस साल भर करेंट पैस में रिवाइस करवा दूंगी इस इस अप्रॉमिस बस आपको तीन-चार दिन जो है बने रहना है कंटीनियस्टी फिर आप देखें स्पेशल डिरिक्टर ऑफ सीबी आई जो है सीबी आई तो यह बन गए है प्रवीन सिंग ठीक है प्रवीन सिन्हा प्रवीन सिन्हा बन गए है understood मैंने कितना नाम दिया आपको देखें ए यार शेख जो है वो औरडिनेंस के बने है जहां वेपन बना याता है कुल्दीप सिंग जो है वो एन आई ए के बन गए है उसके बाद हाइड्रोग्राफर जो है वो अधीर अडोडा जी बन गए है और स्पेशल डिरेक्टर ऑफ सीबी आई जो है वो प्रवीन सिन्हा बन गए है कल मैंने आपको विक्रम मिस्री जी के बारे में बताया है कि वो क्या बन गया है एन एसे के डिपिटी डिरेक्टर ठीक है चलिए अब चोटा सा लिखा हुआ है तो यहां पर दिखें यह मोधी गैंबिट करके डिकोडिंग मोधी 2.0 कल ही यह बुक मैंने बताया है कल इस बुक के बारे में आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में बताएं कि किसने लिखाई यह बुक अब ऐसे ही करेंगे ठीक है कि कल जैसे आज मैं बताऊंगी न्यूज और कल उससे कैस्शन पूछूंगी तो आज मैंने शुरू में नौ न्यूज बताएं और कल मैं उससे कैस्शन पूछूंगी तो आप लोग अवेर रहिएगा ठीक है जहां से इस नाव रानी लक्षमी तो यह देखे इसका तो पता ही आपको संजु वर्मा जो है इन्होंने किताब लिखा है जहां से आपका राष्ट्रिगान जो है वो रविन नाटेगोर ने लिखा है धर्मा जो है वो अमीश और भावना रॉय ने लिखा है यह थोड़ा हिस्ट्री का केस्टन हो गया है और सत्य प्रकाश सत्य प्रकाश दयानन सरस्वती जिन्होंने डी एवी की स्थापना की और क्या कहा गो बैक टू वेदाज ठीक है तो यह इन्होंने की किया है क्लियर है तो नेक्स तिंग इस यह करिशन का अंसर आप देखें और जली सांसर बताएं जेम्स वेब जो है वो लॉंच हो गया है बहुत पावरफुल है कहां का है हाँ जासी स्टेशन का नाम चेंज हो गया है जेम्स वेब जो है वो नासा का है जेम्स वेब टेलिसकोप कहां का है नासा का है यही सवाल आपसे बस पूछा गया है और ये कहां से launch किया गया है James Webb जो है वो French Guayna से launch किया गया है इसको भी ध्यान रखेंगे क्या पता पूछ लिया जाए Which state has top the composite ranking and good governance index तो ये तो आप जानते हैं कि Gujarat जो है इसने top किया है इसमें तो कुछ सोचना समझना है नी Gujarat ने top किया है उसके बाद Maharashtra है Gujarat के बाद Maharashtra है Maharashtra के बाद Goa है 1, 2, 3 Union के territory में किसने top किया है तो दिल्ली ने top किया है और उसके बाद कौन है हमको नहीं पता बस इतना ही ध्यान रखना है चले Which vaccine became the second to receive approval for emergency use of children in India ये बताए इसका answer याड ये मैं नहीं बताए ये आप बताए जल्दी से बताए ये answer कौन सा vaccine है जो कि second use के लिए use हो चुका है second इसके पहले कौन सा हुआ है अभी कौन सा हुआ है तो देखे इसका answer क्या होगा कि कोवाक्स बायो बायो टेक का जो कोवाक्स है उसको बोला गया है कि ये use कर सकते हैं कौन बोलेगा ये DCGI बोलेंगे देखे ये भी जानना जरूरी है कि drug controller जेनरल ओफ इंडिया ही बता सकता है कि कौन सा दवाई use करना है कौन सा नहीं करना है तो इन्होंने ये बताया है और कौन सा 12 साल के उपर के जो बच्चे हैं उनके लिए इसको चूस किया गया है को वाक्सीन बिकें दस सेकेंड क्लियर है येस बहुत बढ़ी है बहुत बढ़ी है आप लोग आंसर देते जहीं इसी तरह अब देखे यही question जो अभी हमने डिसकॉस किया है कि मीना मंजापी जो है वो किस स्टेट का है तो इसमें बस कुछ नहीं है पीला रंग का कपड़ा जो है उसी में आपको घर का खाना जो भी आप खरीते हैं आप पॉलिथिन ना यूज करे और ये मीना मंजापी यूज करे ये तमिल नाडू सरकार ने बोला है क्लियर हो गया है तमिल नाडू सरकार ने बोला है कि सिंगल यूज ऑफ प्लास्टिक एक बार यूज करके जो फेक दिया जाता है इससे जगा यूज ऑफ क्लोध बैक करेंगे कि बार बार वही बैक को हम लोग यूज करेंगे ये स्टैलेंग जो है करुना निधी स्टैलेंग इन्हों ने ये बात कहा है हो मिनिस्टर अमिच शाने भारत दर्शन भारत दर्शन पार्क किस सिटी में शुरू किया है ये बताईए हो मिनिस्टर अमिच शाने भारत दर्शन शुरू किया है तो ये यह लोगों ने कल बात किया इस बारे में और यह कहां पर शुरू हुआ है इसको बता दीजे आप लोग जल्दी से comment section में hi up तो यह दिल्ली में है तो दिल्ली में इन्हों ने इसको शुरू किया है भारत दर्शन पार का इनॉग। रिशाजी ने दिल्ली में किया है फिर the next question is, कि देखे, अजादी के 75 साल, स्चार रेटिंग प्रोटोकॉल अफ गार्बेज फ्री सिटी, टूल किट 2022, तो बोला गया है कि अब हम जो सारे कचरे जो हैं शहर से साफ कर देंगे, और ये बताएं कि ये किस स्टेट में हुआ है, मलब ये किस ओर्गनाइजेशन न इसको एनाउंस किया है, आयूश, नीती आयोग, M-O-H-U-A, ये क्या है, Ministry of Housing and Urban Affairs है न, और या फिर Indian Railway, तो ये शुरू किया गया है, Ministry of Housing and Urban Affairs द्वारा, ये कह रहा है कि जब हम अजादी के 75 साल मना रहे होंगे, तो हमें ऐसे शहर चाहिए, जो कि पूरी तड़ा से, क्या है गार्बेज फ्री है, इसमें सुल्ला इंडिकेटर्स रहेंगे, और टोटल वन स्टार से लेके, त्री स्टार तक इस तरह से चीजे चलेंगी, और इंडिकेटर्स जो है, पहले कितने थे, 24-25 थे, अब सुल्ला हो गये हैं, और ये स्वाच भारत अभ्यान 2 का है, हिस्सा, यह इंपोर्टन बात है, क्योंकि यह विमेन फुटबॉल है, विमेन फुटबॉल पे सवाल कभी-कभी नहीं आते हैं, लेकिन यह से पूछे जा सकते हैं, ठीक है, तो यह है बंगलादेश, बंगलादेश ने भारत को हडा कर साफ अंडर 19 विमेन फुटबॉल जीत लिया ह है, हां जी, बिलकुल, तो ऐसा हो गया है, खैर हो गया है, तो हो गया है, और यह देखिए एक है, शहीदा अक्तर रीपा जी, जब कोई अच्छा करता है, तो उनको एप्रिशियेट करना चाहिए, तो बंगलादेश में इनोंने माक्सिमम नंबर ओफ, माक्सिमम नंबर बनाया है, और इनको मिला है, Most Valuable Player, तो याद रखिएगा यह नाम, क्या पता, फिर से न्यूज में आ जाए, शहीदा अक्तर रीपा जी, क्लियर है, नेक्स, देखें आप, ट्राइफेड वन धन, ट्राइफेड वन धन, आप, पिक्टोरियल क्रानिकल ओफ, ट्राइबल ग् क्या है, क्या है, इस बारे में भी हम लोग जानेंगे, पहले आप लोग आंसर बताइए, अप्रिशियेट करना चाहिए, अगर किसी ने कुछ अच्छा किया है, तो इसमें अप्रिशियेट करने में क्या दिखका था, हवा की रुक मेरी तरफ नहीं थी, इसलिए हमने अपना काडवा जो है, वो हवा की रुक की तरफ मोर दिया, ये बात समझें, ये अडब सेलर्स बोलते होंगे जोगरफी में, चले तो इनका नाम जो है, ये है अरजुन मुंडा, और ये ही है हमारे ट्राइबल मंत्री, और इन्हों ने शुरू किया है, ट्राइफेड वंधन और ये पिक्टोरियल क्रोनिकल और ट्राइबल ग्रिफ्ट अन एंटरप्राइज है, क्लियर है, 14 हनी फार्मर्स प्रोड्यूस है, देखे, ट्राइब जो है, वो जंगल में डाते हैं, आपको पता है, जंगल कितना रिस्वार्स है, वहां से कितनी सारी चीज़े मिलती है, तो यहां से ये लोग जो है, वो हनी भी कलेक्ट करेंगे, ये क्या हो गया, कुछ-कुछ होते रहते हैं, आपके, अब देखे, ड्रिंकिंग वाटर सप्लाइ स्कीन, जो कि 164 करोर हास बीन एप्रूवड अंडर जल जीवन मिशन, तो ये बताएं कि अब ये किस स्टेट का कहानी है, हर स्टेट में कुछ-कुछ कहानी होते रहता है, हम लोगों को सारी कहानिया पढ़नी है, तो ये देखे, उत्रा खंड है, जल जीवन मिशन, ये हो गया, 164 करोर एप्रूव किया गया है, जल जीवन मिशन म इकलियर है, और यहाँ पर देखे, कितने सादा विलेजेस को, 140 विलेजों के, अलमोडा, बागेश्वर और देहरादून, नानी ताल में, उत्तरकाशी डिस्ट्रिक्ट, ये पांच डिस्ट्रिक्ट के, जो 140 विलेजेस है, इनको इससे फाइदा मिलेगा, नेक्स क्याशन ह नरेंद्र सिंग तोमर ने इनाग्रेट किया है, चार दिन का एग्रिकल्चर एग्जिविशन, एग्रो विजन, ये कहां पर शुरू किया गया है, कहां शुरू किया गया है, आप लोग आपस में बात नहीं करेंगे, हमारा पढ़ाई सुनेंगे, सुन लीजे, नागपुर में इसको शुरू किया गया है, और ये देखें, ये एग्जिविशन 27 दिसेंबर तक है, थोड़ा एक दो दिन पुड़ाना हो गया, लेकिन आपको पता होना चाहिए, कि इन्होंने एग्री कल्चर के लिए, क्रिशी के लिए ये एग्जिविशन शुरू किया है, फिर आप देखें, ये तो हम लोग बहुत बार पढ़ चुके है, आप तो हम लोगो याद हो गया है, क्या नॉर्मल सबाद है, 66 मिलियन इस अगो, डाइनसौर का एंब्रियो मिला है, एंब्रियो आप समझते है, जहां से बच्चा निकलता है, डिसकवर्ड क्या गया है, कहां प बाद में जाके बच्चा विक्सित होता है, आप लोगो पता होगा, जैसे अंडा का एंब्रियो होता है, तो ये बताएं कहां मिला है, ये अमरिका में नहीं मिला है, चाइना में मिला है, और ये 66 मिलियन इस अगो का डाइनसौर का एंब्रियो गांजव में मिला है, गांज National Book Trust अनौन्स किया है अभी बहुत जल्दी हम लोग जैन्वरी फेवरेटी मार्च देखेंगे इसलिए आप लोग प्लीज थोड़ा सा जल्दी जल्दी आंसर दें दें हमारा स्पीड जो है वो ऐसा चलना चाहिए कि जैसे अभी आठ बच्च के 34 मिनट है क्लास चार मिनट बा कितने जादा और्थर हैं तो ये देखें टोटल 75 और्थर हैं अब ये समझे क्या है मोदी जी के गवर्मेंट में ये क्या शुरू हो गया तो मोदी जी ने बोला कि PM यूवा मेंटर्शिप शुरू करेंगे National Movement of India और यहां पे 75 और्थर को रखेंगे और ये जो हैं 30 साल से क हम के होने चाहिए और इनको ये पढ़ा लिखा गए मिला कुछ मेंटर्शिप करेंगे जिसमें से 38 मेल हैं और 37 फीमेल है क्लियर है अंडस्टूड चलें डाइनसौर को भी खा जाएगा चाइना वाला अच्छा ओके ग्यात नहीं है बहुत बहुत सारा ग्यात भी नहीं है इंडिया जोनी निकल प्रोड्यूजर आफ्टर रीसेंट एक्क्विजिशन ये बताइए बड़ा इंट्रेसिंग सवाल है इस सवाल आप समझ रहें इसक इसने कुछ एक्वायर किया है उसके बाद ये बनेगा यह बताएं जल्दी से कमेंट सेक्षिन में वतादे का हम लोग थोड़ा सा देखेंगे कि क्या कहानी क्या है इसके बारे में और येस तुक्का मारो मधुमीत तुम बस तुक्का मारो देखें वड़ानता लिमिटर ज और इसको acquire कर लिया है विदानता जो है एक लौता निकल प्रिडूजर बन गया है देश में और निकल जो है ये raw material है stainless steel के लिए batteries के लिए electric vehicle के clear है कोई डाउट नहीं होना चाहिए ये इन चीजों में next question आप जल्दी से देखें नए mayor बने है फिरहाद हकीम ये किस जगा के नए mayor बने है इसको बताएं जल्दी से mayor के बारे में पूछा जा रहा है ये कहां के नए mayor बन गये है जल्दी जल्दी फिरहाद हकीम जी जो है वो नए mayor बन गये है कलकत्ता के कलकत्ता के जो त्रिमूल ममता बैनर जी इन्होंने नाउंस किया है कि फरीद हकीम जो है वो कलकत्ता के जो हमारा अल्मस्ट वन अब तो मुस्ट ब्यूटिफुल एंड ओल्डेस सिटी भारत का वहां पे यह हकीम जो है यह बन गए है और सुब्रता बक्षी जो है इनको नॉमिनेट किये थे क्लियर है कलकत्ता मिनिसिपल कॉर्परेशन अब देखें यहां से कहानी क्या शुरू हो रही है कि हम आपसे जन्वडी का पूछ रहे हैं अगर दस क्वेस्टिन आपसे पूछा जाएगा जन्वडी का नहीं पता है कोई बात नहीं जल्दी जल्दी करेंगे ताकि आप मैम सर बोल रहो सर मैं थोड़ा हकलाना इस नौट आ प्रॉब्लम हकलाने मैं भी हकलाती हूँ ठीक है तो यह कोई बड़ा बात नहीं है बस आप थोड़ा कॉन्फिदेंस रखें थोड़ा प्रैक्टिस करिए ठीक हो जाएगा कोई भी आपमें ऐसा समस्या नहीं हो सकता जि है तो विच कंट्री इस सेट तो जॉइन अस शिक्स मेंबर ऑफ फाइफ आई इंटेलिजेंस नेटवर्क देखें यह सवाल हम कोई एक्स्प्लानेशन नहीं देड़ें पांच आई कहते हैं जब पुरे दुनिया में कुछ हो रहा हो तो फाइफ आई होता है सिक्स आइकॉ तो यह सवाल जब तो नहीं है तो इस इही सवाल अगर आपसे पूछ ले तो यह सवाल अगर हम पुराना करण ехज Super तो नहीं हुआ भले बाद जो है जन्वरी में उठी थी लेकिन यही सवाल क्यूंकि जपान नहीं बना है माली जे कि इंडिया जो है वह सेक्यॉरिटी जलती है चले तो अब आप इसका आंसर बताएं इंडियन रेलवे कंप्लीटेट दे ट्राइल रांस ऑफ दे न्यू विस्टा डॉम टूरिस्ट कोच अब बताएं देखे हम लोग नोने विस्टा डॉम टूरिस्ट कोच का नया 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 ताज महल जैसा फाइफ स्टार होटल जासा हम लोग ट्रेन बना रहे है तो यह ट्रेन जो है यह कहां से आया है हाँ यूके तो पहले से है न तो जपानी होगा कुछ वर्ट तो आके मुझ से को निकलते हैं उनको कोई कॉपी नहीं कर सकते हैं असलम खान अब क्या बोल रहे हैं चलें तो आप बताएं चल्दी से इसका आंसर देखें इंटेग्रल कोच फैक्ट्री चन्नाई कोच फैक्ट्री चन्नाई में इदम ताज महल जासा ट्रेन बना के हम लोगों को देगा पा सही है लेकिन हमारे पास तो तना पैसा नहीं है आप लोग जड़ नौक्री लग जाए सरकारी तो खुद भी घुमिएगा माडम को भी घुम तो आप समझ जाएगा वैर ओवर 20,000 डक डाइड देखिया अब यह जो है यह कभी पुडाना न्यूस हो सकता है इतना जादा न्यूस में आ गया थे इतना जादा चर्चा में आ गया था यह तो यह पूछा जा सकता है ठीक है आप लोग को जोईन करना है आपको जो भी कोर्स चाहिए अभी हम खोल के दिखाएंगे स्टोड फिजिक्स किमेस्ट्री जो भी चाहिए सब है अड़्डा के आप पे आप आज ही जाके उसमें इन्रोल हो जाएए लेकिन कोड हमारा यूस कीज़ेगा वना फिर हम आ इंटको मार दिया गया था क्यूं कोवेड के कारण की कोई उनको खान आजाए टो में अपने उन्नीयन ने साइं किया है इंवेस्मिंट ट्रीटी किस अशिक थ sharan क के साथ तो फिर जो कह रहा है कि हम इंवेस्ट करेंगे कि इसके साथ चाइना के साहिए अब इनका अपना मन है, क्या ही बोल सकते हैं नेक्स्सक्रेशन है, इंडिया आग्ज विच कंट्रीज तो असेस्ट इस क्रियो मेंबर तो स्टैंडर्ड कार्गो वैसल M.V. जग जग अनन्द और M.V. अनास्ताश्या, ठीक है? यह देखिए, क्या है? यह पुड़ा कहानी समझी है भारत में कार्गो वैसल है, कार्गो वैसल यानि कि जो इनसान को नहीं समान को एक जगा से एक जगा करती है M.V. जग अनन्द और M.V. अनास्त अनास्त अश्या जो है तो भारत ने किस कंट्री को बोला है कि मिल के काम करेंगे? भारत ने चाइना को बोला है, सब चाइना ही को बोल रहा है ठीक है? सोमा मंडल, न्यू चैर परसन औफ विच पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइज अब देखें, क्योंकि ये भी बड़ा ज़ादा न्यूस में रही है तो ये जैन्वरी का न्यूस थोड़ी रहेगा ये तो आपका करेंट अफैस ही रहा, हमेशा करेंट अफैस रहेगा तो सोमा मंडल जो है, वो कहां की चैर परसन बनी है क्योंकि ये पहली बार ऐसा हुआ कि विमेन बनी है इसी लिए इनसे पूछा जा रहा है, बताइए इंडिया का ग्लास करना है, ठीक है पीडियेफ आपको टेलिग्राम से मिल जाएगा आप लोगों को पढ़ाई छोड़के ना, वो होता है ना कि आप लोगों में क्या दिक्कत है, बहुत बार नोटिस कि है, इंजीनियर्स जितने हैं, जो तैयारी कर रहे है, जैसे मालीजी कोई एक बच्चा होता है ना, वो बैठावाय शांती से, अब उसको हम एक डॉल दे दिये, खेलने के लिए, और अब उसको वो डॉल पता है कि इसको मिल गई है, अब उसको वो छोड़के बाकी दुनिया का सब खिलाना चाहिए, हमको कार चाहिए, हमको हेलिकॉप्टर चाहिए, हमको एरो प्लेन चाहिए, हमको XBOX चाहिए, PS4 चाहिए, सब चाहिए, वही आपका भी हाल है, यह नहीं कि अराम से बैठके डॉल से खेल अभी आपको NDA में भी जाना है, सब काम अभी ही कर लेना, इसी एक गंटा में, ठीक है, चले, तो यह कौन सा हो जाएगा, सेल हो जाएगा, से सोमा मंडल, और से सेल, यही बन गई है, इनकी चैपरसन, क्लियर है, नेक्स्ट क्वेशन आपके सामने, वोट इस भारतिय निर्द इसक द्रव्वे, यह बताएं, यह क्या है, यह द्रव्वे जो है, यह क्या है, F-Cat Reasoning के लिए, चैनल पर्ड कैसे पढ़ाया जाता है, यह बस इसके बाद हो जाएगा, ग्यारा बजे से स्टी पांडे आपको मिल जाएगा, Reasoning के लिए, क्लास, Sahil सर कड़ाते है, मुझे ब 30 हो जाएंगे 25-26 क्या है ठीक है तो 11 बज़े से आपको मिल जाएगा 10 बज़े देखिए क्लास का मैं टाइम बता देती हूं आठ से नौ चलता है मेरा करेंट अफेस् 9 से 10 बज़े से साहिल से क्लास चलता है उसके बाद जिवेश सर का क्लास चलता है जो की आपको जी के पढ़ाते हैं और फिर जो कम सब ऑस हो सब काम को जाएगा तो यह देखे है certified reference material certified reference material news में रहा है यही है भारती निर्देशक द्रव्वे इसको ध्यान रखेंगे ओके the next question is next question is कि which is the first urban cooperative bank in India to be converted into small finance bank यह देखे यह भी question ना बड़ा जादा news में था पहला urban cooperative bank जिसको उल्टा नीचे कर दिया गया small finance bank बना दिया गया तो यह बताएं यह क्या हो जाएगा अच्छा आपको नहीं हो पाते है तो आप और प्राक्टिस कीजाएगा शिवालिक mercantile cooperative bank को क्या बना दिया गया small finance bank बना दिया गया महाराश्रा का यह बैंक था इसको धियान रखेगा यह भी न्यूस बड़ा न्यूस था है न फिर देखें who is the author of the book titled india's 71 year test the journey to triumph in australia यह बताएं इस book के जो author है यह कौन है और इसको release किया गया है अभी अभी भारत का 71 years the journey to triumph in australia यह बताएं हाँ 10 बज़े सो होता है बिलकुल सबका class कर लो मेरा भी कर लेना यार प्लीज तो यहाँ पर देखें india's 71 year यह कौन किसने लिखा है यह आर कौशिक है इन्होंने यह किताब लिखा है देखें सारे मैंने छाट-छाट के important current affairs में ले के आ रही हूँ मुझे बाद में कोई complain नहीं चाहिए कि मैं मैंने सुना नहीं मैं मैंने देखा नहीं which country claimed a equalization levy in india discriminatory देखें यह बहुत important सवाल है जितना भी हमारे देश में बड़ा बड़ा company है न वो क्या करता है अपना tax बचाने के लिए हमारे देश में कोई चीज, कोई building, कोई office, कोई factory खोलता ही नहीं है और यह क्या करते हैं बाहर रहते हैं और फिर जब आप Facebook यूज करेंगे या कुछ भी यूज करेंगे तो आपको advertisement मिलता है तो वो सारा पैसा इनके पास जाता है लेकिन equalization levy जो है यह tax नहीं देते हैं तो यह उस देश, यह देश कह रहा है कि भारत में उनसे और tax वसूला जाता है और यह सारे बड़े-बड़े company जो है वो अमेरिका के होंगे तो वही ये बात बोलेंगे और equalization levy जो है वो क्या है वो आपको पता होना चाहिए नहीं पता है तो आप चिंता मत करिए CDS के बैच में सब पता चल जाएगा The Environment Ministry अब देखें यह फरवड़ी का सवाल हम पूछ रहा है ठीक है यह फरवड़ी का आपसे question पूछा जा रहा है बताएं जल्दी से France क्यों होगा सारा company तो अमेरिका का है ना तो अमेरिका ही होना चाहिए ना क्यों France क्यों Environment Minister ने अभी रिसेंटली रिलीज किया है National Action Plan for Conservation of Which Spices तो अब हम लोग कोशिश कर रहें कि इस जानवर को बचाएंगे कौन सा जानवर को बचाएंगे Marine Turtle को बचाएंगे जो समुदर में कच्छुए राते उनको बचाएंगे क्लियर है फिर अगला सवाल है कि स्टार प्रोजेक्ट में आड क्या है आड क्या तुमको तो पुड़ा स्टार ही नहीं पता है तो इसलिए हम पुड़ा स्टार का फुरफॉर्म बता रहें आप टेंशन मत लीजे सिविल का महा पैक ले लीजे लेकिन कोड आपको यूज करना है वाई तीन सो बते सिविल में रजट सर बहुत अच्छा पढ़ाते हैं पूरा सिविल जो है जितना भी बड़ा बड़ा इंसिच्यूट है उससे बेटर कोर्स आपको दिया जा रहा है अड्डा इंजिनियर्स पर रजट सरद्वारा सिविल के लिए लेकिन कोड हमारा यूज कीजेगा तो आपको डिसकाउंट मिलेगा चले तो यह स्टार का फुल फॉर्म आप देखें स्ट्रेंथनिंग टीचिंग लर्निंग एंड रिजर्ट फॉर स्टेट्स समझ में आया यानि कि पढ़ना को और मजबूत किया जाएगा ताकि हर राज्य से अच्छे रिजर्ट निकल सके फुल बेरोजगार है सारे बैचेज अभी हम बता रहे हैं बस हम तुनन से क्ष्टन सॉल्फ कर देते उसके बाद हम बताते हैं एश्या पैसिफिक परसिफिक परसिनलाइज हेल्थ इंडेक् है तो इसमें भारत का रैंक जो है दस्वा है हमारा हेल्थ में रैंक बहुत खराब है दस्वा है आप लोग को ना question निकडाने देते हैं बहुत सारो question पूछन पूछने लगते हैं देगे चौरी-चौरा कान जो है वो आपको पता है 1922 में हुआ था और यह में है यह तो आप जानते ही है फिर आप देखें next question है कि कौन सा country ने अभी recently amended its citizenship law to attract individual for specialization skill तो यह कौन सा देश है यह है आपका UAE UAE चाहा रहा है कि जादा से जादा लोग जो है वो यहाँ पर आए तो UAE ने अपना थोड़ा सा बदल दिया है specialization skill के लिए लोगों को बुलाने के लिए next question है कि जासकर वैली के बारे में पुछा जा रहा है देखें जासकर वैली जो की news में रहा है तो जासकर वैली कहां है यह है लगदाख में ठीक है next question number 40 कि as per the budget 2021 अभी देखें फरवरी वाला आएगा तो हम लोग उसको भी discuss करेंगे 2021 बाइस estimated fiscal deficit for current deficit क्या होते है समझ में आता है जिसे माल दिजे कि आपका income जो है वो 100 रुपए है और आपका expenditure जो है वो 120 रुपए है तो 120-100 जो है 20 रुपए आपका क्या हो जाएगा deficit हो जाएगा तो current deficit जो है हमारा वो कितना है 9.5% जो है हमारा current deficit है यहनी कि हमारा खर्चा जो है वो साड़े नौर उपेज जादा है समझ में आ रहा है Yes, how many new forest new minor forest produce items has been added under the marketing of minor forest produce through MSP तो यहां पर बुल जा रहा है कि अगर forest वाले लोग जो है वो कुछ चीजों को देंगे ठीक है कुछ चीजों को अभी market में बेचेंगे तो उनको MSP मिलना चाहिए तो total 14 को और जोड लिया गया है कितने है total वो हम लोग पढ़ेंगे tension मत लेजा फिर next question है ASEAN इंडिया hackathon यह हुआ था ASEAN में 10 country है जिसमें इंडिया नहीं है याद है न चाइना भी नहीं है जपान भी नहीं है South Korea भी नहीं है Laos, Vietnam, Cambodia, Malaysia, Indonesia इस टाइप के देश है बुर्ण नहीं ठीक है तो यहाँ पर hackathon जो है वो किस ने शुरू किया यह ministry of education ने शुरू किया है culture नहीं है external affairs भी नहीं है science and tech भी नहीं है education मंतरी द्वारा यह शुरू किया गया है फिर आप से पूछा जाएगा कि who has been appointed as the new managing director of LIC तो LIC के नए managing director जो है सिधात मोहनती बने है MD जो है LIC के वो यह बन चुके है clear है which institute is to provide US dollar 304 million loan to a sum to enhance interstate power transmission project तो यह बताएं यह किस के द्वारा है AIIB ठीक है तो AIIB क्या कर रहा है हम लोगों को loan दे रहा है यह bank है आप जानते हैं ना हाँ तो हम लोगों को loan दे रहा है ताकि हम अपना बिजली को ठीक कर सके transmission ठीक कर सके कहां पे असम में ठीक कर सके clear है next question है कि T जो है उसका क्या मतलब होता है सफूर्ती में अब सफूर्ती का full form आप लोग हमको बताएगा क्योंकि यह भी बड़ा news में रहा है और सफूर्ती में T तो traditional है बाकी सफूर्ती का full form comment section में मुझे जानना है आज March शुरू हो चुका है India's first undersea tunnel यानि कि समुधर के अंदर tunnel बनाया कहां जा रहा है Mumbai में बनाया जा रहा है वही Bombay High में बनाया जा रहा है ठीक है उसके बाद आप देखे which organization has prepared a draft of national migrant policy in India तो कहां पर यह migration हो रहा है नीती आयोग ने इसको शुरू किया है ठीक है मेरा यहां पर मकसद यह है कि यह साल खतम होने के पहले हम लोग मैक्सिमम क्रेशन डिसकास कर ले ताकि जब नए साल आए तो नए करेंट अफैस को पढ़े पुड़ाना ना बार बार पढ़ना पढ़े क्लियर है अब बताएं कि विच रेगूलेटर हैस प्रपोज तो इसको शुरू किया है तो यह है सेवी सेवी ने इसको शुरू किया है अगर कभी पर ऐसा शब्द दिखे तो सीधे सेवी मार दिजएगा कुछ सोचने समझने का जरूरत नहीं है अब आप बताएं कि यदाखिल पोटल यदाखिल पोटल जो है वो क्यों क्या है यदाखिल पोटल तो देखे कंज्यूमर ग्रिवैंसे यानि कि अगर आप को समान कर देंगे या आपको फेस्बुक से शिकायत है आमजवन से किसी भी चीज से शिकायत है तो आप उनलाइन उसके खिलाफ कंप्लेइन कर सकते हैं यदाखिल में जाकर क्लियर है फिर next question आप देखे जल्दी से as per the world bank which country is set to lead economic recovery तो बताएं world bank कह रहा है कि recovery of east asia pacific economies जो है वो कौन सा देश हो जाएगा ये चाइना है ये कह रहा है कि हाँ इनका recovery जो है बहुत अच्छा हो जाएगा world bank इस बात को कह रहा है when is international day of solidarity with detained and missing staff members observed तो ये बताएं ये कौन मनाया जाता है ये कब मनाया जा रहा है गाईज ये है 25 मार्च ठीक है 25 मार्च को ये दिवस मनाया जाता है clear हो गया है कुछ doubt नहीं होना चाहिए दिक्षा दिक्षा जो है वो किस मंत्री के अंदर obviously education मंत्री के अंदर है फिर हील कोविड हील कोविड वड़ा न्यूज में था तो ये कहां का था ये ट्रैल चलाया गया था UK में UK में ये ट्रैल चलाया गया था उसके बाद अगर आप से पूछा जाए इंडो साउथ कोरियन फ्रेंशिप पार्क और ये कहां मनाया जा या तो यह आपका New Delhi में है सि और मत मार के आ जाई का थीक है न्यूदिल making ये पार्क है घरवाल हिमालेयन आस्टेल फिमालेयन इन लोकेटरिण विच स्टेट कर वाल कहां पे हैड़वाल कहां पर है कौन से मंत का परोडी होगा ठीक है ठीक है कल देखे ना अभी एप्रिल चल रहा है तो में जून जुलाई ये तीन महिने का कर लीजेगा ठीक है तो देखे घरवाल कहां पर है ये उत्राखंड में नहीं मैंने ना बहुत स्पेसिफिक क्वेशन नहीं उठा है असा नहीं है कि अगर आपने एप्रिल नहीं पढ़ा है तो आप आंसर नहीं दे सकते हैं आप फिर भी आंसर दे सकते हैं क्योंकि ये क्वेशन अभी भी आया है न्यूज में इत्रम स्पेसिफिक कर इंटफेस मैंने नहीं उठाए कि भाई जो तुम एप्रिल में पढ़े होगे वही ये अ है कि कितना कितना पैसा कितना कौन ग्रोथ किया है उस बाड़े में इसने अपना निकाला है क्या रिपोर्ट निकाला है फिर बताएं विश इंसिच्यूट जो है इसने रिपोर्ट निकाला है साउथ एश्या वैक्सिनेट्स ठीक है साउथ एश्या वैक्सिन जो है इस पर निकाला गया है कि इंडिया आपने GDP में 7.5% से यह सारे 12% चला जाएगा बाप पड़े बाप पता नी कुछ भी बोल रहे है यार यह लोग वर्ड वैंक देखे हम आपको एक बात बोलेंगे जितना भी आपको नंबर दिखता है ना कि इतना इंडिया ग्रो करेगा और फॉल क exercise है जो की कर रहे हैं हम लोग किस देश के साथ तो यह है France जहां पे भी ला ला लिखा रहेगा तो वो France है ठीक है और यह है next question आप से यह almost last question है कौन सा बैंक ने पार्टनर किया है जपान के J.B.I.C. के साथ ताकि वो Japanese Auto Mobile Manufacture जो इंडिया में होड़ा है उसके लिए loan मिल सके तो यह है हमारा S.B.I. यही था session कल आप लोग ना में का पढ़ लिजेगा जून का पढ़ लिजेगा जुलाई का पढ़ लिजेगा तो हम लोग इसको रिवाइस कर लेंगे और हां बहुत लोगों को पता नहीं है कि क्या से स्टोर खोलना है तो एक मिनिट हम आपको दिखा अच्छा तो आप को यह से बता देती हूँ आप पहले अड़ में आप को इन्स्टॉल कर लीजे ठीके फिर अड़ के आप में आप स्टोर में जाיב है स्टोर लिखा रहेंगा स्टोर तो स्टोर में जब आप आप जाएंगे तो आपको जो भी पैक चाहिए-स्अ को डिवें Engineering चाहिए, आप Civil Engineering लिखी आपको मिल जाएगा, Mechanical Engineering लिखी आपको मिल जाएगा, सब कोर्स आपको मिल जाएगा, जितने चीजे आते हैं, वाँ पर Current Facts है, Maths है, English है, Reasoning है, सब मिल जाएगा आपको, आपका Civil, Mechanical, Total G's, और आज ही ले लीजे, हम आपको as a friend बता रहे हैं, कि आज ही ले लीजे, अगर हमको लेना होता, तो हम भी आज ही ले लेते, क्योंकि आज आपको double validity मिलेगा, बस आज ही मिलेगा यह, फिर खताम हुझाएगा यह, double validity का मतलब बता है, क्या होता है, कि माली जे आपको 6 महिने का course चाहिए ना, तो आप 6 महिने वाले पर click कीजएगा, लेकिन वो automatically 6 plus 6 लिखा रहेगा उसमें, और वो 12 महिने का हो जाएगा, 12 महिने का course चाहिए, उस पर click कीजएगा, 12 plus 12 लिखा रहेगा, वो 24 महिने का हो जाएगा, यानि कि आधे दाम में डबल चीज मिल रहा है, आपको समझ रहे हैं, तो और 70% का discount आपको मिलेगा, लेकिन वो पने कैसे मिलेगा, 70% का जो discount है, वो आपको मिल जाएगा, लेकिन उसके लिए आपको code यूज करना पड़ेगा, और वो है Y332, और अगर आपको 1% discount और चाहिए, मैडम हमको और discount चाहिए, ठीक है, कोई बात नहीं, हम देंगे, तो अगर आप अप से करिएगा, ठीक है, तो आपको कुछ coins मिलेंगे, और वो coins से आप अगर टिक किजिएगा, कि use my coin, जैसे Zomato में होता है, कि use कोई discount टिक कर देते हैं, तो उसी तरह से आपको 1% discount और मिल जाएगा, और टोटल 78% हो जाएगा, ठीक है, हाँ, तो यही बात है, Thank you for watching, hopefully आपको session पसंद आया होगा, कल से आपका class देखेंगे, हाँ, ठीक है, और आप चिंता मत करिए, current affairs और GK, जैसे हम क्या क्या पढ़ाते हैं, आपको बता देते हैं, defense पे, यह तो current affairs होगे, आपका 8 से 9, फिर एक CDS का batch है, उसमें जो भी चीज डीप में पूछा जाता आपको यटी पे मिल जाएगा आपको, वो चलता है पांच बजे, तो कल हमने environment शुडू किया है, बहुत कम बच्चों ने देखा है, मुझे बहुत बुडा लगा यह बात, environment हमने शुडू किया है, Stockholm Conference 1972 से शुडू किया है, उसको देखिए, वो series आपको environment का चपा चपा क्लि guarantee दे रहे हैं, कोई भी paid course में ही आपको ऐसा courses मिलेगा, कोई YT पे आपको इतना exclusive नहीं मिलेगा, तो आप उसको देख ले, ठीके, thank you for watching, पसंद आया है, तो आप लोग लाइक कर सकते हैं, जादा पसंद आया है, तो शेर कर दीजे, जितने भी friends से उनको बताईए, कि सेशन मे सब कुछ पढ़ाई हो रहा है, YT पे, YouTube पे, thank you guys, और हाँ, code आपको use करना है, पता है न, Y332 आज ही कर लिजेगा, क्योंकि आज double validity है,